You know those moments जब कोई पब्लिक टॉयलेट में टॉयलेट करने आता है तो कोई इधर निशाना लगाता है, कोई कोने में निशाना लगाएगा। अगर साइड में किसी ने माचिस की कांडी फेंकी रहेगी ना तो उस पर निशान लगाएगा, ए आज तो इसको डुबाना ही है, जैसे वही काम ज़िंदगी में बाकी रह गया है बस। अबे सीधा रखना, टेढ़ा मेढ़ा क्यों कर रहा है, कुरकुरे है क्या?
टेढ़ा है। टेढ़ा है।
पर मेरा है।
और इन्हें कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता भाई साहब, आजू बाजू की सारी दीवारें भी आज तो गर्म फुहारे से गीली करके ही जाएंगे, जैसे गवर्नमेंट का कॉन्ट्रैक्ट मिला है। और एक्चुअली इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूरिनल के आसपास जो लोग गंदगी फैलाते हैं उसे रोकने के लिए एक सोशल एक्सपेरिमेंट हुआ था। और ये एक्सपेरिमेंट हुआ था एम्स्टर्डम के एक एयरपोर्ट पे, जहाँ पे यूरिनल का जो ड्रेन होल होता है उसके एग्जैक्ट ऊपर एक छोटी सी मक्खी का फ़ोटो चिपका दिया, और वो भी एकदम रियलिस्टिक, ताकि सब लोग उसी पे एम करें और अपना कुरकुरे सीधा रखे। तो आप भी ध्यान रखिएगा, अपना कुरकुरे सीधा रखिएगा। Have you ever heard about Carlsberg social experiment? ये एक्सपेरिमेंट भी बहुत ही थ्रिलिंग था। इस एक्सपेरिमेंट में 148 टैटू वाले हट्टे कट्टे बाइकर्स को सिनेमा हॉल में बिठा दिया। अब पूरे थिएटर में सिर्फ दो ही सीट खाली बची है, और वो भी इन लोगों के बीच में। Now imagine आप भी एज अ कपल अगर मूवी देखने जाते हो कहीं पे और पूरा थिएटर हट्टे कट्टे एटलीस्ट फर्स्ट इंप्रेशन में खतरनाक दिखने वाले लोगों से भरा हुआ है, और इन लोगों के बीच में सिर्फ दो सीट खाली बची है, क्या आप बैठोगे उस जगह पे? अब आपका तो पता नहीं, but let's see Jin couples पर ये सोशल एक्सपेरिमेंट हुआ था उन लोगों ने क्या किया।
तो जैसे आपने देखा, जो कपल्स इन दोनों सीट्स पर बैठे थे उन्हें स्टैंडिंग ओवेशन मिला और मूवी देखते देखते फ्री में कार्ल्सबर्ग बियर पीने को भी मिला। So I think it's a best example of don't जज a book by its cover, but you know हम सब फिर भी कहीं ना कहीं जज कर ही देते हैं। और अब चलते हैं इससे भी ज़्यादा थ्रिलिंग एक्सपेरिमेंट पर, द मॉन्स्टर स्टडी। अब सबने अपनी लाइफ में कभी ना कभी किसी ऐसे इंसान को देखा होगा जो बोलते वक्त तुतलाते हैं। मे बी आपका कोई फ्रेंड हो सकता है या फिर आप खुद भी हो सकते हो, you know तेरे बाप तक याद आता है तो अपना ताम तन ना, इसे स्टटरिंग कहते हैं और इसका कोई इलाज नहीं है। पर डॉक्टर वेंडल जॉनसन जो एक स्पीच पैथोलॉजिस्ट थे, उनका ऐसा मानना था कि किसी भी इंसान की नॉर्मल स्पीच को तोतला बना देना पॉसिबल है और किसी तोतले इंसान की स्पीच को नॉर्मल कर देना ये भी पॉसिबल है। अब इसी बात को साबित करने के लिए डॉक्टर जॉनसन ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें 22 छोटे बच्चों को बुलाया गया और उन्हें दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। एक ग्रुप को नाम दिया नॉर्मल स्पीकर्स और दूसरे ग्रुप को नाम दिया स्टटर्स, यानी तोतले बच्चे। बट रियलिटी में इन तोतले बच्चों के ग्रुप में सिर्फ 5 ही बच्चे ऐसे थे जिनकी स्पीच तोतली थी, बाकी बच्चे एकदम नॉर्मल बोलते थे। पर इस दिन बाद पूरे के पूरे ग्रुप को स्कूल में टीचर्स तोतला बुलाते थे। स्टटर्स के ग्रुप में मौजूद सारे बच्चों को स्पेशल लेक्चर्स दिए जाते थे कि बोलते वक्त तोतलाना नहीं है, बोलते वक्त वर्ड्स रिपीट नहीं करने हैं। And as a result experiment के एक वीक बाद स्टटर्स के ग्रुप में जो 6 नॉर्मल बच्चे थे उनमें से 5 तोतलाने लगे और जो 5 बच्चों की स्पीच ऑलरेडी तोतली थी वो लोग उससे भी ज़्यादा तोतलाने लगे, क्योंकि इन 7 दिन तक ये बच्चे बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियस हो गए थे अपने तोतलेपन को लेकर। तो डॉक्टर जॉनसन ने ये तो प्रूव कर दिया कि एक स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस के ज़रिए किसी नॉर्मल बच्चे को भी तोतला बनाना पॉसिबल है, पर उसका उल्टा प्रूव करने के लिए यानी स्टटर्स के ग्रुप में मौजूद बच्चों पे जो डैमेज हुआ उसे रिवर्स करने के लिए बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए, पर कोई भी एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ और इन 11 में से 10 बच्चे हमेशा के लिए तोतले हो गए। इस इरिवर्सिबल और छोटे बच्चों पर जो परमानेंट डैमेज हुआ उस वजह से इस एक्सपेरिमेंट को मॉन्स्टर स्टडी नाम दिया गया था। तो इस एक्सपेरिमेंट से हमें कुछ सीखने मिलता है कि अगर आपके घर में भी कोई ऐसा बच्चा है जिसकी स्पीच में थोड़ा सा तोतलापन है तो उसे बार बार याद मत दिलाओ कि you know ऐसे नहीं ऐसे बोलना है। जितना ज़्यादा आप उसे सेल्फ कॉन्शियस कराओगे उसके तोतलेपन को लेकर डैमेज उतना ही ज़्यादा डीप होता जाएगा। बेस्ट केस सिनेरियो ये है कि आप उसके साथ एकदम नॉर्मली बिहेव करो, ऐसे जैसे कि उसकी स्पीच एकदम नॉर्मल है, इससे एटलीस्ट उसका तोतलापन ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। और अगर इन्फ्लुएंस की बात करूँ, ग्रुप में फिट इन होने की बात करूँ, तो इसके जैसा ही एक सिमिलर एक्सपेरिमेंट मैं आपको दिखाता हूँ जिसका वीडियो भी अवेलेबल है। इस वीडियो में 10 लोग हॉस्पिटल के वेटिंग रूम में बैठे हैं, उनमें से 9 लोगों को ऑलरेडी पता है कि यहाँ पर एक सोशल एक्सपेरिमेंट हो रहा है। तो जब भी एक बीप बजे तब सारे लोगों को खड़े होकर फिर से बैठ जाना है। अब ये लड़की नई नई आई है और इसे ये बात नहीं पता, तब हम ये वीडियो ही देख लेते हैं कि क्या होता है। एज you can see पहले लड़की को ऑकवर्ड फील हो रहा है कि यार खड़े क्यों हो रहे लोग, रूल है क्या ऐसा कोई? अब दूसरी बार लोग खड़े हुए तो <laughs> अ, मेरे को भी होना है क्या?
तीसरी बार लोग खड़े हुए तो आ, आ, खड़ी हो ही जाती हूँ। हाँ ठीक है हाँ। लगता है रूल ही है। हाँ ठीक है बैठना भी है ओके। और चौथी बार ठीक है हाँ। अब now you see अब कंफर्टेबल होता जा रहा है अब ऑकवर्ड फील नहीं होगा खड़े होने में। पोज जैसे आपने देखा कि लड़की हर बार खड़े होके बैठे जा रही है बट उसे तो पता भी नहीं है कि मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ। बस लोग किए जा रहे तो मैं भी कर रही हूँ। But now it's an interesting scenario सारे नौ के नौ लोग चले गए अब सिर्फ एक लड़की बची है। What do you think वो बीप बजते ही खड़ी होगी या फिर नहीं होगी? Let's see हुई। But now as you can see एक नया बंदा आया है। एंड रिमेंबर इसको भी कुछ पता नहीं है राइट और ओ आ, खड़ी क्यों हो रही है? दूसरी बार? ऐसा कोई रूल है क्या? खड़ा होना? अब पता नहीं वो, वो होगा शायद you know क्योंकि वो लोग खड़े हो रहे थे तो मैं भी हो रही हूँ। सही है। अब खड़ा होना है? और ठीक है ओके। और दूसरी बार? ठीक है ओके ओके सही है। देख क्या रही है? हाँ तेरे को भी होना है। हाँ सही है ठीक है शाबाश। ओ। हाँ सही है शाबाश। हाँ शाबाश। देखते ये जाड़िया खड़ा होता है कि नहीं? नहीं हुआ। हरामी। देख क्या रहा है जाड़ी है। अभी भी नहीं हुआ। अबे हो जा। अब <laughs> थोड़ा सा ही खड़ा हुआ। हाँ ठीक है सही है शाबाश।
एंड रिमेंबर इनमें से किसी को भी नहीं पता कि हम खड़े होके बैठ क्यों रहे हैं। बस हर एक नया बंदा आ रहा है, सब लोग को खड़े होके बैठते देखते वो भी करने लगता है। बट अब लड़की भी चली गई है डॉक्टर के पास, जो मेन रूट था इसका, राइट? पर ये लोग तो अभी भी खड़े होके बैठ रहे हैं। तो इससे हमें सीखने को क्या मिलता है कि हम सबको एक्सेप्टेड फील होना है, राइट? ये लड़की पहली बार खड़ी नहीं हुई क्योंकि उसे मजाक लग रहा था कि <laughs> अभी बचते लोग खड़े हो रहे हैं। <laughs> फिर दूसरी बार लोग खड़े हुए तो अब उसे थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा है कि <laughs> खड़ा होना पड़ेगा क्या मुझे भी। अ, अ, तीसरी बार लोग खड़े हुए तो अब अकेलापन लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि अपन ग्रुप में फिट ही नहीं हो रहा है, तो let me stand up, let me join the group. अब लड़की कितनी बार इस ग्रुप के साथ खड़ी होकर बैठ रही है, खड़ी होकर बैठ रही है कि एक पॉइंट ऐसा आता है लड़की अकेली बचती है पूरे रूम में, पर अब उसे किसी को देखने की भी ज़रूरत नहीं है, you know, वो भी बजेगा सीधा खड़े होकर बैठ जाएगी। बट रिमेंबर लड़की ने ये शुरू क्यों किया था? क्योंकि उसे ग्रुप में फिट इन होना था। पर अब तो कोई ग्रुप भी नहीं है, सब लोग चले गए, किस में फिट इन होना है? अब क्यों खड़े होकर बैठे जा रही है वो? प-, पता नहीं, ऐसा रूल है ना कि बीप बजते ही खड़े होकर बैठना है। अच्छा, किसने बनाया रूल? ऐसा ही होता है ना रियल लाइफ में भी। ग्रुप में फिट इन होने के लिए, अपने आप को एक्सेप्टेड फील कराने के लिए ऐसी कितनी सारी चीज़ें आप करते हो जो टोटली मीनिंगलेस है। और इस एक्सपेरिमेंट में तो ग्रुप में फिट इन होने के लिए लड़की को सिर्फ खड़े होके बैठना था। रियल लाइफ में सिर्फ खड़े होके बैठ जाने से ग्रुप में फिट इन नहीं हो जाते आप, राइट? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि आपकी सोसाइटी, कम्युनिटी या फिर रिलेटिव्स में जो भी लोग रहते हैं वो अर्ली एज यानी तेईस, चौबीस, पच्चीस साल की उम्र में बहुत ही सक्सेसफुल है, पर आप तीस साल के हो गए अभी तक सक्सेसफुल नहीं हो। कैसा फील होता होगा? एक्सक्लूडेड फील होता है, राइट? ऐसा लगता है कि अपन ग्रुप में फिट इन ही नहीं हो रहे। और इसी वजह से कितने लोग मीनिंगलेस टेंशन और प्रेशर में कितने साल निकाल देते हैं। So I want to say, अगर आप तीस साल के हो और अभी तक सक्सेसफुल नहीं हो, it's all right, it's completely fine, chill out. Just because आपके बाजू में नौ लोग खड़े होकर बैठे जा रहे हैं डजेंट मीन आपको भी होना, ऐसा कोई रूल नहीं है। Remember, you can be successful at forty, it's fine. ऐसा कोई रूल नहीं है कि अगर आपके ग्रुप में सारे लोग रिलेशनशिप में हैं that means you also have to be in. It's completely all right. तुम सिंगल, अपन single, chill out. Let me know अगर आपको इस वीडियो का सेकंड पार्ट भी देखना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, क्योंकि ऐसा रूल है, रिमेंबर, ऐसा रूल है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर दबा देना, क्योंकि ऐसा रूल है। ओके, ठीक है, see you in the next video, enjoy.